नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुमित शर्मा। बंसल न्यूज़ की खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आयुष्मान में हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर खास जानकारी दी जाती है। इस कड़ी में आज हमारे साथ हैं Dr Sunil Rathore, जो बंसल हॉस्पिटल में burns and consultant plastic surgeon है। डॉक्टर सुनील, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं।
Thank you.
ठीक है, तो आज हम बात करेंगे Cosmetic ब्रेस्ट सर्जरी के बारे में। अगर आपके भी इससे जुड़े कुछ सवाल हैं तो कार्यक्रम के दौरान आप सीधे हमसे जुड़ सकते हैं। हमारे नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप सवाल कर सकते हैं, Dr Sunil Rathore से सलाह भी ले सकते हैं। तो डॉक्टर सुनील, सबसे पहला मेरा सवाल यह है आपसे कि Cosmetic ब्रेस्ट सर्जरी आखिर होती क्या है, किस तरह के Cosmetic Surgery कराने के लिए पेशेंट डॉक्टर के पास जाते हैं?
Cosmetic ब्रेस्ट सर्जरी का मतलब है कि आपके जो ब्रेस्ट का जो शेप है उसको आपके शरीर के अनुरूप जो है आकार प्रदान किया जाता है। आपने अक्सर देखा होगा कई बार फीमेल्स में ब्रेस्ट जो है अंडर डेवलप्ड होते हैं, जिसे हम हाइपोमेस्टिया कहते हैं, या फिर कुछ फीमेल्स में जो ब्रेस्ट का साइज़ उनके शरीर के आकार के अनुरूप नहीं होता और बहुत ज़्यादा हैवी होता है, जिसे हम ब्रेस्ट हाइपरट्रॉफी कहते हैं या फिर हाइपरमेस्टिया कहते हैं। तो इन तरह की फीमेल्स में अकॉर्डिंग टू बॉडी शेप और साइज़ के अकॉर्डिंग ब्रेस्ट के साइज़ को बढ़ाना या घटाना, जिसे हम ऑगमेंटेशन मैमोप्लास्टी या फिर रिडक्शन मैमोप्लास्टी कहते हैं। यही मेनली दो Cosmetic breast surgeries generally patients हमारे पास कराने कराने आते हैं। एक और तीसरा टाइप है जिसे हम गायनेकोमेस्टिया कहते हैं। गायनेकोमेस्टिया बेसिकली मेल में ब्रेस्ट का बढ़ जाना होता है, जनरली मेल्स में ब्रेस्ट होते नहीं हैं। तो यदि किसी मेल में फीमेल के जैसे ब्रेस्ट हो जाते हैं तो उन कंडीशंस को हम गायनेकोमेस्टिया कहते हैं। तो उन कंडीशंस में Liposuction मेथड के द्वारा उस गायनेकोमेस्टिया का इलाज किया जाता है। तो ओवरऑल हम बात करें तो ब्रेस्ट के साइज़ को बढ़ाना, ब्रेस्ट के साइज़ को कम करना, जैसे हम ऑगमेंटेशन मैमोप्लास्टी, रिडक्शन मैमोप्लास्टी या फिर गायनेकोमेस्टिया मतलब MaleBreast के साइज़ को कम करना, जैसे हम Liposuction पद्धति के द्वारा कर, करते हैं। यही मेन तीन जो सर्जरीज हैं जनरली पेशेंट्स हमारे पास ओपीडीज़ में कराने आते हैं।
ठीक है, डॉक्टर सुनील, ब्रेस्ट के आकार को कैसे बढ़ाया जाता है? क्या बाहरी ब्रेस्ट इम्प्लांट लाए जाते हैं इसमें?
बहुत ही अच्छा सवाल किया आपने। ब्रेस्ट के आकार को कैसे बढ़ाया जाता है? देखिए, कोई भी चीज़ के आकार को बढ़ाने के लिए दो मेथड्स को यूज़ कर सकते हैं। एक होता है ऑटोजीनस प्लेसमेंट, टिश्यू प्लेसमेंट, या फिर एलोजेनिक टिश्यू प्लेसमेंट। ऑटोजीनस का मतलब होता है आपके सपोज कीजिए कि आपके जो ब्रेस्ट का साइज़ है वो कम है, आपके बॉडी के ही आ, किसी मांस के टुकड़े को निकाल कर आपके ब्रेस्ट में इम्प्लांट कर दिया जाता है, चाहे वो आपके एब्डोमेन का फैट हो सकता है जिसे हम फैट ग्राफ्टिंग कह सकते हैं, या फिर आपके बॉडी की कोई मसल हो, हो सकती है जिसे हम ट्रांसफ़र करके आपके ब्रेस्ट का जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो इस चीज़ को हम ऑटोजीनस जो है BreastAugmentation कहते हैं। दूसरा जो मोस्ट कॉमन मेथड जो जनरली होती है Cosmetic ब्रेस्ट सर्जरी में वो होती है इम्प्लांट प्लेसमेंट, यानी कि आपके ब्रेस्ट के जो साइज़ है उसको बढ़ाने के लिए बाहरी इम्प्लांट का यूज़ किया जाता है, जो जनरली सिलिकॉन मेड इम्प्लांट्स होते हैं। उन इम्प्लांट्स को आपके ब्रेस्ट का जो टिश्यू है उसके अंडरनीथ जो है प्लेस कर दिया जाता है, तो जिसकी वजह से आपका जो ब्रेस्ट का जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाता है, आपके जो ब्रेस्ट का जो शेप है वो अट्रैक्टेड हो जाता है और आपका जो सैगिंग ऑफ निपल आपका हो रहा है या फिर स्किन की जो सैगिंग है वो एक प्रोजेक्टेड मैनर में आ जाती है, जो कि आपके ब्रेस्ट को एक आकर्षक रूप प्रदान करती है। तो जनरली जो मोस्ट कॉमन जो पद्धति यूज़ की जाती है वो होती है ब्रेस्ट इम्प्लांट, जिनमें सिलिकॉन ब्रेस्ट इम्प्लांट यूज़ किए जाते हैं। ये काफ़ी कॉमन है और काफ़ी ईजी है।
ठीक है डॉक्टर सुनील, ब्रेस्ट इम्प्लांट की हम बात कर रहे हैं तो ये कितने तरह के होते हैं और कौन से इम्प्लांट सबसे Best होते हैं?
बिल्कुल, सबसे ज़्यादा पेशेंट्स में जो क्यूरोसिटी रहती है वो इम्प्लांट के बारे में जानने की ही होती है कि ब्रेस्ट इम्प्लांट किस तरह के होते हैं। तो जो कॉमनली यूज्ड जो ब्रेस्ट इम्प्लांट होते हैं, यदि अपन बहुत ज़्यादा डिटेल्स में ना जाएँ, एक ग्रॉसली हम बात करें तो दो टाइप के ब्रेस्ट इम्प्लांट होते हैं। एक होते हैं सिलिकॉन जेल इम्प्लांट्स, दूसरे होते हैं सलाइन इम्प्लांट्स। दोनों में डिफरेंस ये होता है कि एक इम्प्लांट के अंदर जेल रहता है जिसकी फील एक नेचुरल फील होती है, एक रबरी फील होती है, जैसे अपन एक नॉर्मल ब्रेस्ट की जो फील होती है, तो उसको बोलते हैं हम सिलिकॉन जेल इम्प्लांट्स। दूसरे होते हैं सलाइन इम्प्लांट्स। इसमें एक सिलिकॉन का आउटर शेल होता है और उसके अंदर नॉर्मल सलाइन जो जनरली हॉस्पिटल्स में जो यूज़ होता है, नॉर्मल सलाइन आपने सुना होगा, वही नॉर्मल सलाइन जो है यूज़ करते हैं। नॉर्मल सलाइन का अमाउंट जो है आपके ब्रेस्ट को कितना इन्फ्लेट करना है या कितना साइज़ बढ़ाना है, उसके अकॉर्डिंगली जो है सिलिकॉन जेल इम्प्लांट और सलाइन जेल इम्प्लांट दोनों का साइज शेप जो है उसी के अकॉर्डिंग डिसाइड किया जाता है। तो मेनली जो है दो तरह के ब्रेस्ट इम्प्लांट होते हैं, एक सिलिकॉन जेल इम्प्लांट, दूसरा जो है सलाइन इम्प्लांट्स होते हैं। सिलिकॉन जेल इम्प्लांट जो है वर्ल्ड वाइड जो है मोस्ट कॉमनली यूज़ किए जाते हैं। दोनों इम्प्लांट्स जो है अपने contour, textured, rounded, oval shape, अलग अलग शेप के अकॉर्डिंग एक बहुत ग्रॉस क्लासिफिकेशन है, बट ये डिपेंड करता है कि वो पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है कि कौन सा इम्प्लांट जो है किन पेशेंट्स में डालना है, किस साइज़ का डालना है, क्या वॉल्यूम होना चाहिए उसका, क्या टेक्सचर होना चाहिए, क्या शेप होना चाहिए, वो जनरली हम उस चीज़ को कस्टमाइज़ भी करा सकते हैं। तो ये पेशेंट टू पेशेंट और इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिपेंड करता है कि किस तरह का इम्प्लांट जो है यूज़ किया जाए।
ठीक है डॉक्टर सुनील, ये तो इंक्रीज की बात हुई, साइज इंक्रीज करने की, लेकिन कभी-कभी फीमेल के ब्रेस्ट काफ़ी हैवी होते हैं तो क्या उनको भी कम कर सकते हैं?
यस, बिल्कुल। देखिए, जो जिन फीमेल्स के ब्रेस्ट बहुत हैवी होते हैं उसको जनरली हम जो है हाइपरमेस्टिया बोलते हैं। ये जो हाइपरमेस्टिया की प्रॉब्लम जो है, ऐसा नहीं कि ओल्ड एजेड फीमेल में या पोस्ट प्रेग्नेंट फीमेल्स में ही होगी, कई बार अनमैरिड यंग फीमेल्स 14-15 इयर्स के फीमेल्स में भी जो ब्रेस्ट के जो साइज़ होते हैं वो इतने एक्सेसिवली एनलार्ज्ड होते हैं जिसकी वजह से वो बहुत अनकंफर्टेबल हो जाती है। अनकंफर्टेबल का मैनर जो है वो दोनों तरह की फीमेल्स में, चाहे वो यंगर हो चाहे ओल्डर एज ग्रुप का हो, उनमें एक तो कॉस्मेटिकली कंसर्न आता है कि उनका जो आउटर लुक है वो बहुत ही बैड हो जाता है, क्योंकि जो है चेस्ट का शेप फीमेल्स में बहुत इंपॉर्टेंस रखता है उसके एक आउटलुक के लिए, तो जिसके चलते वो ना तो अपने फेवरेट जो गारमेंट्स हैं वो पहन पाते हैं, ना शॉर्ट्स में जो है आ, यदि उनकी चॉइस है तो वो भी बियर नहीं कर पाते हैं। तो इस तरह के जो हैवी ब्रेस्ट रहते हैं उनमें Cosmetic कंसर्न के अलावा भी बहुत सारी लाइफस्टाइल प्रॉब्लम्स होते हैं। उनके जनरली जो शोल्डर्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा पेन रहता है, बैक में पेन रहता है, दो चार घंटे की वर्किंग के बाद वो पूरा जो है लेज़ी फील करते हैं, तो ओवरऑल जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है उनकी वो हैम्पर्ड हो जाती है। तो इन कंडीशंस में जो है ब्रेस्ट के साइज़ को रिड्यूस करने के लिए Cosmetic Surgery की जाती है। उस Cosmetic Surgery को हम रिडक्शन मैमोप्लास्टी बोलते हैं। रिडक्शन का मतलब होता है टिश्यू को रिड्यूस करना, यानी कि आपके जो ओवरऑल जो ब्रेस्ट है उसमें से कुछ टिश्यू को निकाल लिया जाएगा और आपके ब्रेस्ट को जो है रीशेप किया जाएगा। तो जब भी आप एक प्लास्टिक सर्जन के पास अपने ब्रेस्ट को हाइपरमेस्टिया या लार्ज ब्रेस्ट को लेके जाते हैं तो आपको डिटेल में वो एक्सप्लेन करेगा। एक प्रॉपर मार्किंग होती है और एक प्रॉपर आपकी डिज़ायर होती है। पहले आप अपनी एक्सपेक्टेशंस को शेयर करेंगे कि किस साइज़ का ब्रेस्ट जो है आपको चाहिए। दूसरी बात, आपके शरीर के अकॉर्डिंग किस साइज़ का जो ब्रेस्ट है वो आपके लिए अनुकूल रहेगा। तो रिडक्शन मैमोप्लास्टी डेफिनेटली की जा सकती है यदि आप सफ़र कर रहे हैं इस चीज़ से कि बहुत ज़्यादा हैवी ब्रेस्ट हो गए हैं और इवन आपको यदि Cosmetic कंसर्न भी नहीं है और आपको लगता है कि आपकी जो लाइफस्टाइल है वो पेनफुल हो गई है और बहुत लेज़ी हो गई है, आप जितना एनर्जेटिक हो सकते थे वो एनर्जी एनर्जी आपको हैवी ब्रेस्ट के चलते नहीं रही है, तो डेफिनेटली आप रिडक्शन मैमोप्लास्टी की तरफ जा सकते हैं।
ठीक है डॉक्टर सुनील, साइज इंक्रीज की हम बात कर रहे हैं तो ये होती क्यों है, ऐसा क्यों होता है फीमेल के ब्रेस्ट इतने हैवी हो जाते हैं, इसकी वजह?
यस, हैवी हो जाते हैं, बिल्कुल सही बोला। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये दो तरह की चीज़ें होती हैं। एक होता है वर्जिनल हाइपरमेस्टिया। वर्जिनल हाइपरमेस्टिया का मतलब होता है कि आपकी प्यूबर्टी के आसपास जो है आपका जो एस्ट्रोजन जो हार्मोन है, जो आपकी ब्रेस्ट के जो ग्लैंड्स हैं उसको बढ़ाता है, जैसे हम हाइपरट्रॉफी कहते हैं, उसका जो हार्मोनल इम्बैलेंस है उस हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से जो एस्ट्रोजन का जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसके चलते आपके जो ब्रेस्ट हैं वो डिसप्रोपोर्शनेट साइज़ में जो हो वो है इंक्रीज़ होते हैं। और कई सारी बीमारियां भी होती हैं जैसे पीसीओडी, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ और कुछ फीमेल हार्मोनल डिस्टर्बेंसेस के कारण ये जो ब्रेस्ट है वो हाइपरट्रॉफिड की तरफ चला जाता है। दूसरी बात, कई बार ऐसा देखा गया है कि पोस्ट प्रेग्नेंट फीमेल्स में ब्रेस्ट फीडिंग और उन सब के बाद बहुत ही रेयर ये देखने को मिलता है कि कुछ फीमेल्स में जो ब्रेस्ट की जो ग्रोथ है वो डिसप्रोपोर्शनेटली बहुत ही हाई रेट ऑफ प्रोग्रेशन के साथ वो बढ़ती है, जिसकी वजह से हैवी हो जाता है। तो ओवरऑल यदि हम बात करें तो बेसिकली ये शरीर का एक हार्मोनल डिसबैलेंस है, जिसकी वजह से जो ब्रेस्ट के ग्लैंड्स के जो रिसेप्टर्स हैं वो हाइपर सेंसिटिव हो जाते हैं, मतलब ग्रोथ के लिए ज़्यादा सिग्नल्स को ले लेते हैं और उनकी जो टिश्यू की ग्रोथ जो है वो एक्सेसिव हो जाती है और जिसका परिणाम जो है बहुत ज़्यादा हैवी ब्रेस्ट के साथ अपन को देखने को मिलता है।
ठीक है डॉक्टर सुनील, अब एज की बात की जाए तो किस एज में फीमेल्स ये Surgery करा सकते हैं, क्या कोई क्राइटेरिया रखा गया है इसके लिए?
देखिए, किसी भी Cosmetic Surgery में एज कोई भी बाउंडेशन नहीं है, चाहे वो आपका प्यूबर्टल एज ग्रुप है मतलब 13-14 इयर्स का हो या फिर 55-60 इयर्स का। आपकी डिज़ायर क्या है, आपका लाइफस्टाइल क्या है, आप एक बार लाइफ मिली है तो उसको कैसे जीना चाहते हैं। तो सबसे पहले अब हम बात करें तो Cosmetic Surgery के लिए कोई भी एज बाउंडेशन नहीं रहता, बट जनरली हम ब्रेस्ट सर्जरीज को प्रेफर करते हैं कि आफ्टर 16-17 की एज ग्रुप के बाद जो है ब्रेस्ट सर्जरी यदि किसी के अंडर डेवलप्ड है डेवलप्ड हैं तो उनको जो है इम्प्लांट के थ्रू जो है प्रॉपर शेप प्रदान किया जाए। लेकिन यदि कोई फीमेल्स ऐसी होती है कि 13-14 इयर्स की एज ग्रुप में ही जो है बहुत ज़्यादा एक्सेसिवली वर्जिनल हाइपरमेस्ट्री है तो उन कंडीशंस में भी Surgery कर सकते हैं। और यदि upper end of age group की हम बात करें तो at any age group 50-55 तक भी हमारे पास पेशेंट्स आते हैं। बट यदि आपको कोई और गंभीर बीमारी नहीं है जिसके चलते ऑपरेशन रिस्की हो सकता है, यदि ऐसे कोई बात नहीं है तो even up to the age of 55-60 भी आप जो है ब्रेस्ट सर्जरीज को करा सकते हैं। ऐसे कोई as such upper age boundation नहीं है।
ठीक है डॉक्टर सुनील, अब बात करेंगे कि किस तरह का ये ऑपरेशन होता है, क्या इसमें कोई रिस्क होता है, इसके बाद नुकसान होते हैं Surgery के बाद कुछ?
देखिए, मैं आपको डिटेल में यदि समझाता हूँ कि ऑपरेशन किस तरह का होता है तो आपकी कोई भी यदि ब्रेस्ट प्रॉब्लम होगी तो सबसे पहले आप जो है रिगार्डिंग स्पेशलिस्ट के पास जाएं। जनरली ये सर्जरीज जो है वो प्लास्टिक सर्जन्स करते हैं, तो Cosmetic Surgery में वो एक स्पेशलाइज्ड फील्ड है। तो आप जब उनके पास जाएंगे तो वो आपकी एक प्रॉब्लम सुनेंगे, आपकी एक्सपेक्टेशन सुनेंगे, क्योंकि Cosmetic Surgery में आप किस एक्सपेक्टेशन के साथ Cosmetic Surgery कराने आए हैं वो मायने रखता है। ये मायने नहीं रखता है कि जो Surgery प्लास्टिक सर्जन करने जा रहा है उसमें आइडियल क्या होना चाहिए, चाहे वो नोज़ की Surgery हो चाहे आपकी लिप्स की Surgery है, बट ये डिपेंड करता है कि आपकी डिमांड क्या है कि आप यदि ब्रेस्ट ऑगमेंट कराने आए तो आपको साइज़ क्या चाहिए। फिर वो ज़रूर आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि आपकी बॉडी के अकॉर्डिंगली ये अप्रोप्रिएट रहेगा, बट फाइनल डिसीजन आप ही का रहेगा। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि सबसे पहले आप जो है अपनी प्रॉब्लम को लेके प्लास्टिक सर्जन के पास जाएं, डिटेल डिस्कशन करें कि किस तरह का प्रोसीजर की मुझे ज़रूरत है, मेरी एक्सपेक्टेशंस क्या है, किस तरह का प्रोसीजर होता है और हम किन किन ऑप्शंस को रख सकते हैं और हमारे लिए पर्टिकुलर अपने लिए क्या Best ऑप्शंस हैं। तो सबसे पहले जो प्री ऑपरेटिव काउंसलिंग होते हैं, सारे एस्पेक्ट्स को जो है डिटेल्स में बताया जाता है, सारे ऑप्शंस आपको दिए जाते हैं, उसके बाद जो बेटर ऑप्शन है वो सिलेक्ट किया जाता है। इसके बाद कुछ जो है प्री ऑपरेटिव मार्किंग्स होती हैं। कोई भी Cosmetic Surgery करने के लिए जो है प्री ऑपरेटिव मार्किंग्स किए जाते हैं कि आपके ब्रेस्ट के साइज़ को कितना रिड्यूस किया जाता है। तो कुछ जो है मार्कर पेन्स का यूज़ करके जो है मिरर के सामने आपको बताया जाता है कि इतना ब्रेस्ट का अमाउंट आपको इंक्रीज या रिड्यूस किया जाएगा और ये एक्सपेक्टेड आपका आउटकम हो सकता है। उन सारी चीज़ों को सेटिस्फेक्शन के बाद ऑपरेटिव प्रोसीजर्स की हम बात करते हैं। तो यदि ब्रेस्ट के साइज़ को इंक्रीज़ करना है तो ब्रेस्ट इम्प्लांट को प्रेफर करते हैं, जिनमें सिलिकॉन जेल इम्प्लांट्स हैं वो जनरली रिसेंट सिनेरियो में most of the plastic surgeons जो है वो प्रेफर करते हैं। शेप किस तरह का लगना है, वॉल्यूम किस कितना होना है, ये individual to individual, patient to patient depend करता है, आपके अभी का जो ब्रेस्ट साइज़ है उस पर डिपेंड करता है। तो जो ऑगमेंटेशन मैमोप्लास्टी उसमें चार या पाँच सेंटीमीटर का एक चीरा लगाया जाता है, जिसकी जो पोजीशन है, जो निप्पल की इंफ्रा मैमरी जो क्रीज होती है जहाँ पे ब्रेस्ट जो है सेक करता है, वहाँ पे लगाया जाता है और आपके ब्रेस्ट ग्लैंड्स के नीचे उस इम्प्लांट को प्लेस कर दिया जाता है और घुलने वाले छोटे टाँके लगा दिए जाते हैं, या तो सेम डे इवनिंग या फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग आपको डिस्चार्ज कर दिया जाता है। यदि रिडक्शन मैमोप्लास्टी की हम बात करते हैं तो रिडक्शन मैमोप्लास्टी में जो है आ, आपके जो ब्रेस्ट का एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ टिश्यू जो है दोनों ब्रेस्ट से सिमेट्रिकली निकाला जाता है। तो एक जो है इन्वर्टेड टी शेप की कॉमनली एक लाइन आती है जो निप्पल से लेके आपकी इंफ्रामेमरी फोल्ड तक स्ट्रेट और उसके बाद हॉरिजॉन्टल जो इंफ्रामेमरी क्रीज में हाइडेड रहती है। शुरुआत में थोड़ा सा चीरा दिखता है उसमें, लेकिन सिक्स मंथ्स तक काफ़ी कुछ रिमॉडल हो जाता है। इन कंडीशन में जनरली हम दो से तीन दिन में पेशेंट को जो है डिस्चार्ज कर देते हैं और विद इन अ वीक जो है वो अपनी रूटीन एक्टिविटीज़ में वापस आ सकता है।
ठीक है, Surgery की बात कर रहे हैं हम डॉक्टर सुनील, तो इसमें क्या कोई मेजर ऑपरेशन होता है? इसमें टाइम कितना लगता है कि क्या शॉर्ट टाइम में ही Surgery हो जाती है?
देखिए, यदि मेजर Surgery की बात करें तो कोई भी ब्रेस्ट Surgery जो है वो दो फॉर्म में होती है, एक लोकल एनेस्थीसिया, एक जनरल एनेस्थीसिया। लोकल एनेस्थीसिया का मतलब होता है कि आपके उस पर्टिकुलर एरिया वाले पार्ट जहाँ पे ऑपरेट करना है, जैसे कि ब्रेस्ट हो गया, उस एरिया को सुन किया जाएगा और आपको ब्रेस्ट इम्प्लांट डाल दिया जाएगा। तो इन कंडीशंस में जिनमें पेशेंट कोऑपरेटिव होता है तो जनरली हम लोकल एनेस्थीसिया प्रेफर करते हैं। सेम डे इवनिंग पेशेंट को डिस्चार्ज कर देते हैं। पेशेंट कंप्लीटली कॉन्शियस ओरिएंटेड रहता है, कन्वर्सेट कन्वर्सेशन कर सकता है ड्यूरिंग द प्रोसीजर जो है। दूसरा होता है जनरल एनेस्थीसिया, तो डेफिनेटली ये मेजर होता है, कोई भी एनेस्थेटिक Surgery जो है उसको मेजर Surgery की कैटेगरी में ही माना जाता है। आ, उसकी कंडीशंस रहती है पेशेंट बहुत ज़्यादा पेन सेंसिटिव हो या फिर जो है आ, किसी भी तरह का पेन वो लेना नहीं चाहता है और बहुत ज़्यादा एंशियस है, तो उन कंडीशंस में BreastAugmentation में जनरल एनेस्थीसिया प्रेफर किया जाता है। उन कंडीशंस में भी मॉर्निंग Surgery परफॉर्म करके after few hours of the rest, four five hours के बाद सेम डे इवनिंग या फिर अनकंफर्टेबल रहता है तो नेक्स्ट डे मॉर्निंग हम भेज सकते हैं। रिडक्शन मैमोप्लास्टी की बात करें तो जनरली जो है आ, इसमें अंडर एनेस्थीसिया ही की जाती है, जिसमें दो से तीन दिन के रेस्ट के बाद पेशेंट को जो है घर भेजा जाता है। यदि हम बात करें तो टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो ऑगमेंटेशन मैमोप्लास्टी में लगभग डेढ़ से दो घंटे का समय लगता है और यदि रिडक्शन मैमोप्लास्टी की बात करें तो दो से ढाई घंटे का लगभग लगभग समय इसमें लगता है।
जी डॉक्टर सुनील, हम Surgery की बात कर रहे हैं तो अमूमन हम देखते हैं कि कोई कोई भी ऑपरेशन होता है तो पेशेंट को कुछ दिन के लिए एडमिट होना पड़ता है हॉस्पिटल में, लेकिन आप कह रहे हैं कि जल्दी छुट्टी दी जाती है, डिस्चार्ज किया जाता है, तो ऐसा क्यों होता है?
हम्म। यही डे केयर Surgery का कॉन्सेप्ट है कि यदि कोई Surgery लोकल एनेस्थीसिया में परफॉर्म हो रही है, सर्जिकल स्किल्स आपकी अच्छी हैं, टिश्यू हैंडलिंग आपकी अच्छा है, जो इंसीजन मतलब जो चीरे का जो साइज़ है वो रिड्यूस है, तो पेशेंट को पोस्ट ऑपरेटिव पेन कम होता है। एनेस्थीसिया की रिक्वायरमेंट कम होने की वजह से उसका जो कॉन्शियस ओरिएंटेशन ओरिएंटेशन का लेवल है वो ड्यूरिंग द Surgery और आफ्टर द Surgery सेम ही होता है। तो उन कंडीशंस पे जो है सेम डे जो है इवन पेशेंट को हम डिस्चार्ज कर सकते हैं, max to max one day after. तो day care surgery generally most of the जो Cosmetic सर्जरीज हैं वो अब डे केयर सर्जरीज में चेंज हो गई हैं, तो काफ़ी ईजी है, पेशेंट भी कंफर्टेबल रहता है, बहुत ज़्यादा हॉस्पिटल स्टे और जो हॉस्पिटल एंजाइटी है उसको भी रिड्यूस किया जा सकता है। तो मोस्ट ऑफ द सर्जरीज अब डे केयर में परफॉर्म की जाती हैं, ऑलमोस्ट ऑल Cosmetic सर्जरीज।
ठीक है डॉक्टर सुनील, क्या Surgery के बाद ब्रेस्ट नॉर्मल ही दिखते हैं या फिर कोई परिवर्तन उनमें होता है?
देखिए, आपका ये जो सवाल है कि ब्रेस्ट नॉर्मल ही दिखते हैं, मैं ये कहता हूँ नॉर्मल तो आपको दिखेंगे बट जो है मोर अट्रैक्टिव होंगे। पहले जो वाले जो ब्रेस्ट थे उससे बहुत ज़्यादा आकर्षक होंगे, क्योंकि आप Cosmetic Surgery कराने आए हैं और Cosmetic Surgery की ब्यूटी है कि रिजल्ट जो है वो इमीडिएट आपको देखने को मिलता है कि आप जो है स्मॉल ब्रेस्ट के साथ आए थे जिसमें आप जो है प्रॉपर अपने गारमेंट्स भी नहीं पहन पाते थे, तो आप देख रहे हैं कि शाम को आफ्टर द Surgery आपके जो ब्रेस्ट का जो प्रोजेक्शन है वो इम्प्रूव हो गया, जो साइज़ है वो इंक्रीज़ हो गया है, जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज़ हो गया। तो even immediate after the surgery जैसे ही आप कॉन्शियस ओरिएंटेड होते हैं, यदि जनरल एनेस्थीसिया में हुई है तो आप अपने कॉन्फिडेंस को अपने आप गेन अप कर लेते हो और बहुत ज़्यादा हैप्पी फीलिंग डेफिनेटली आपको आती है।
जी डॉक्टर सुनील, Surgery के बाद क्या पेशेंट को चेकअप के लिए दोबारा हॉस्पिटल आना पड़ता है?
बहुत ही मिनिमल फॉलोअप के रिक्वायरमेंट रहते हैं। जनरली BreastAugmentation Surgery के बाद आफ्टर टेन टू फिफ्टीन डेज जो है हम एक बार फॉलोअप करते हैं कि कोई प्रॉब्लम है तो नहीं। यदि इस बीच पेशेंट को कोई प्रॉब्लम होती है, कोई एक्सेसिव पेन होता है या फिर जहाँ पे इम्प्लांट डाला गया है वहाँ पे कोई रेडनेस या इन्फेक्शन का कोई साइन मिलता है तो ही आपको बीच में एक बार आने की ज़रूरत है। Otherwise after fifteen days single follow up is more than sufficient. But ये है कि आपको जो है टाइट स्पोर्ट्स ब्रा पहनने के लिए हम एडवाइस करते हैं फॉर नेक्स्ट थ्री मंथ्स, क्योंकि जो इंटरनल माइल्ड स्वेलिंग है उसको कंप्लीट सेटल होने में जो है ढाई से तीन महीना लग जाता है। तो ब्रेस्ट का जो शेप इमीडिएटली आफ्टर जो Surgery मिला था उससे कहीं अच्छा आपको ढाई से तीन महीने के बाद, क्योंकि प्रॉपर रीशेपिंग हो जाती है, स्वेलिंग रिड्यूस हो जाती है, बॉडी जो उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेती है, तो एक और नेचुरल एक और एक उभर के और आकर्षक रूप आपके जो है ब्रेस्ट में देखने को मिलता है। और दूसरी बात, यदि हम रिडक्शन मैमोप्लास्टी की बात करें तो जनरली उसमें दो से तीन दिन का हॉस्पिटल स्टे रहता है और नेक्स्ट फिफ्टीन टू थर्टी डेज़ में दो या तीन फॉलोअप की रिक्वायरमेंट रहती है, ताकि हम जो स्टिचेस लगाए लगाए गए हैं उस पर उनको प्रॉपरली ऑब्जर्व कर पाएँ कि कोई इन्फेक्शन का साइन तो नहीं है या फिर कोई फ्लूइड तो वहाँ कलेक्ट नहीं हुआ है, जैसे हम सीरोमा बोलते हैं, या फिर निप्पल की जो पोजीशन चेंज की है उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, जो ओवरलाइंग स्किन है उसके कलर में कोई चेंजेस तो नहीं आ रहे। तो छोटी छोटी चीज़ों को ऑब्जर्व करने के लिए आपको दो से तीन फॉलोअप की रिक्वायरमेंट हो सकती है।
ठीक है। डॉक्टर सुनील, यहाँ पर कोई भी ऑपरेशन जब भी होता है तो Surgery होती है तो मार्क आता है बॉडी में, तो इस Surgery में भी मार्क आता है क्या?
हम्म। देखिए, जब भी आप Cosmetic Surgery कराने आएंगे तो प्लास्टिक सर्जन आपसे ज़्यादा कंसर्न है about your scar. Definitely scar वहाँ पे दिया जाता है जहाँ पे आपका हाइडेड हो। जैसे मैंने आपको बोला चार से पाँच सेंटीमीटर का जो है आपको इंफ्रा मेमोरी फोल्ड में जहाँ पे ब्रेस्ट सेक करता है वहाँ पे आपको स्कार, क्योंकि स्कार दिया जाता है या इंसिजन चीरा लगाया जाता है, क्योंकि आपको इम्प्लांट डालने के लिए स्पेस तो चाहिए ना, एंट्री पॉइंट तो चाहिए, बट वो जो स्कार है वो हाइडेड रहता है और बहुत ही फाइन जो है स्टिचेस लगाए जाते हैं। तो आफ्टर थ्री टू सिक्स मंथ जो स्किन है, ऊपर की जो स्किन है वो रिमॉडल हो जाती है, तो बहुत ज़्यादा विजुअलाइज नहीं होता, इवन पेशेंट ही उसको जो है अप्रिशिएट कर सकता है। हाँ, रिडक्शन मैमोप्लास्टी में एक इन्वर्टेड टी शेप का ज़रूर आता है, या फिर कोई और मेथड करें तो सिंगल स्ट्रेट लाइन आ रही है, बट वो भी थ्री टू सिक्स मंथ्स में जो है काफ़ी फेडेड हो जाती है। बट यदि हम बात करें स्कार अपीयरेंस और ओवरऑल लुक अपीयरेंस में, तो दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस स्कार के चलते यदि आप अपने आकर्षक लुक को नहीं पाना चाहेंगे तो I don't think so कि ये फेयर होगा आपके लिए। तो यदि आप स्कार और आउटलुक की बात करें तो डेफिनेटली आपको जो है एक आउटलुक में बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस मिलेगा कि ना कि आपको स्कार के लिए चिंतित होने की ज़रूरत है।
ठीक है डॉक्टर सुनील, आपका बहुत बहुत शुक्रिया महत्वपूर्ण जानकारी हमें देने के लिए, दर्शकों को देने के लिए।
Thank you.
तो इसी के साथ हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लेकर, साथ ही बताएंगे उसके उपाय। दीजिए इजाजत, नमस्कार।